दोस्तों US Presidential Election की डिबेट्स तो आपने सारे देख लिए। आज जो है वो इलेक्शन डे है। फाइनली यूएसए में एक लंबी जर्नी कंप्लीट करने के बाद में कमला हैरिस और Donald Trump के बीच में एक बैटल, जो रियल बैटल है, वो यहां पर यूएसए के लोग डिसाइड करेंगे कि किसके फेवर में रिजल्ट जाने वाला है। अब आप देखेंगे कि इलेक्शन डे जो है वो पहले से डिसाइडेड होता है। जैसे हमारे यहां पर इलेक्शंस की अगर बात करें तो कहीं ना कहीं दो या तीन महीने में पहले, चार महीने पहले डेट्स डिक्लेयर होती है, शेड्यूल पूरा निकल के आता है। बट यूएसए की बात करें तो यूएसए में एकदम क्लियर है कि हर दो साल से इलेक्शंस होंगे। हर दो साल के इलेक्शन के अंदर वहां पर प्रेसिडेंट हो, वाइस प्रेसिडेंट हो, ये तो हो गया फेडरल लेवल पे। इसके अलावा जो यूएस की नेशनल कांग्रेस है, ठीक है, US National Congress, that means वहां की जो पार्लियामेंट है, वहां का हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव हो या फिर जो कि लोअर हाउस हमारी लोकसभा के इक्विवेलेंट, या फिर वहां की सेनेट हो जो कि हमारी राज्यसभा के इक्विवेलेंट है, इनके चुनाव। प्लस स्टेट लेवल की बात भी करो तो गवर्नर हो या लेफ्टिनेंट गवर्नर हो, स्टेट लेवल पे वहां पे गवर्नर और लेफ्टिनेंट गवर्नर होते हैं। और साथ में हम वहां पर बात कर लें स्टेट लेवल की जो वहां की लेजिस्लेचर है उनके इलेक्शन। ये इलेक्शन मोर और लेस आपको बहुत ज्यादा एक हद तक एक पर्टिकुलर फेज में कंडक्ट होते हुए दिखाई देते हैं। बट अभी जो हम 2024 के इलेक्शंस की बात कर रहे हैं तो इसमें प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट के साथ में हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव, सेनेट, इनके इलेक्शन पे ध्यान दें। और दूसरी तरफ जैसे ही 2024 के बाद में दो साल बाद का टाइम आएगा 2026 का, तो उस टाइम पर आप क्या देखोगे कि प्रेसिडेंट वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन तो होंगे नहीं। क्यों? क्योंकि वहां पर चार साल का टेन्योर है प्रेसिडेंट का। बट वहीं पर हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव की अगर बात करें तो वहां पर हर दो साल के अंदर जो 435 मेंबर का हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव है उसका हर दो साल के अंदर इलेक्शन होता है। That means हर दो साल में पूरे नए मेंबर आके बैठते हैं। वहीं सेनेट की अगर बात करें तो वहां पर टोटल 100 मेंबर्स की सेनेट है, जिसमें से वन थर्ड मेंबर्स हर दो साल से बदलते रहते हैं। इसका मतलब यह हुआ कि हर दो साल के अंदर यूएसए के अंदर फिक्स इलेक्शन होते हैं, बट उन उस पर्टिकुलर टाइम पीरियड जो अभी हम बात कर रहे हैं ना, उससे आपको आइडिया लग जाएगा कि कैसे वहां पर बैठता है पूरा मामला। तो यहां पर इश्यू यह है कि एक तो इलेक्शन डे कब डिक्लेयर होता है। देखो, नवंबर महीना जो भी होता है उसके फर्स्ट मंडे के बाद में जो भी ट्यूसडे आएगा उस दिन यहां पर चुनाव होते हैं। तो आज हो गई आपकी पांच तारीख, पांच तारीख को है ट्यूसडे। ये कौन सा ट्यूसडे है? फर्स्ट मंडे के बाद वाला। फर्स्ट मंडे आपका कल गया है चार तारीख को। तो इस तरीके से आज की इलेक्शन डेट फिक्स है। फिर उसके बाद में यहां पर जो इलेक्शंस होंगे वो हमें पता होना चाहिए कि Donald Trump को और कमला हैरिस को डायरेक्ट वोटिंग नहीं होने वाली है। यहां पर जो वोट डाले जाएंगे लोगों के द्वारा वो डाला जाएगा इलेक्टोरल कॉलेज को।
वो इलेक्टोरल कॉलेज का इलेक्शन कैसे होता है उसको समझने से पहले हमें एक बार देखना होगा कि अभी कौन-कौन से कैंडिडेट्स वहां पर खड़े हो रहे हैं। देखो, अभी हम प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट डेमोक्रेट पार्टी की तरफ से देखें तो कमला हैरिस, वहीं पर वाइस प्रेसिडेंट के तौर पे वहां पर पार्टिसिपेट कर रहे हैं वाइस प्रेसिडेंट के कैंडिडेट के तौर पे टिम वॉल्स। वहीं पर यूएसए की अगर बात करें वहां पे तो Donald Trump है रिपब्लिकन पार्टी की तरफ से प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट और वाइस प्रेसिडेंट के कैंडिडेट है जेडी वेंस। इसी तरीके से दूसरे और पार्टीज हैं जो मेजरली जो बड़ी पार्टीज हैं दो, उनकी हम यहां पर मेन फोकस लेके चल रहे हैं, राइट। अब आप यहां पर देखो कि वोटिंग का प्रोसेस कैसे होता है। यहां पर ये दो सिंबल वाले बैलेट बॉक्स पड़े रहेंगे, भाई सीधी बात है। यहां पर एक तो है गधा सिंबल, गधा है डेमोक्रेट्स का। वहीं दूसरी तरफ अगर आप नोटिस करेंगे, हाँ, तो वोटिंग प्रोसेस की बात करें तो यहां पर सीधी बात है, दो सिंबल्स को हमें ध्यान रख लेना है। एक तो आपके यहां पर सिंबल है गधा जो कि डेमोक्रेट, डेमोक्रेटिक पार्टी का सिंबल है, और एक तरफ है हाथी जो कि रिपब्लिकन पार्टी का सिंबल है। अब होता क्या है कि लोग जाएंगे वोट डाल देंगे, जो भी वोटर्स एलिजिबल हैं वो जाकर के वोट डाल देंगे। अब वोट डालने के बाद में सीधा वो Donald Trump को वोट नहीं डालेंगे यहां पर, और ना ही यहां पर कमला हैरिस को वोट जाएगा। वोट जाएगा उनके रिप्रेजेंटेटिव जो कि अलग-अलग स्टेट लेवल पे एक तरीके से पार्टी की तरफ से खड़े किए हुए हैं। आप यहां पर यह देखेंगे कि सबसे बड़ी चीज यह है कि यूएसए कंप्लीट फेडरल सिस्टम पे रन करता है, जहां पर स्टेट्स के पास में पावर ज्यादा है। तो इलेक्शंस है ना, ये जनरली स्टेट लेवल पे कंडक्ट होते हैं, अलग-अलग स्टेट अपने अपने लेवल पे कंडक्ट कर रहा था। जैसे हमारे यहाँ पे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया पूरे देश में एक साथ स्टेट इलेक्शन कंडक्ट कर रहा था अलग-अलग फेजेस में। यहां पर क्या है, यूएसए में स्टेट वाइज इलेक्शंस अलग-अलग कंडक्ट होते हैं। और इसमें सबसे बड़ी बात क्या है कि जिस, जैसे मान लो एक मैं स्टेट की बात कर लेता हूं कैलिफोर्निया की। कैलिफोर्निया में टोटल सीटों की अगर बात करें जिन पे Presidential Election में वोटिंग पड़ेगी, वो काउंट होकर के आपका सेट होता है लगभग 55, जिसमें से 53 सीटों की जो काउंट आ रही है वो इसलिए ली जा रही है, फिफ्टी, 53 प्लस 2 का यहां पर एक रेशियो चलता है। 53 इसलिए क्योंकि कैलिफोर्नियन जो स्टेट है ना, वहां से तिरपन इंडिविजुअल्स सेपरेटली एक सेपरेट इलेक्शन के तहत, जो कि अभी पैरेलली चल रहे हैं, उसके तहत इलेक्ट होकर के हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में जाकर के बैठेंगे। इसलिए तिरपन काउंट एक तो ये ले लिया। वो लोग अलग अलग, ध्यान रखना, हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव जो लोग जा रहे हैं वो एकदम सेपरेट हैं। और यहां पर ये 53 काउंट केवल ये देखा है रेफरेंस के तौर पे कि हाँ कैलिफोर्निया से कितने लोग हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव के मेंबर बन के जा रहे हैं, तो तिरपन जने, तो तिरपन का काउंट इधर से ले लिया। और सेनेट के हर एक स्टेट से दो जने जाते हैं, तो ऐसे करके दो ये, तो टोटल 55 जने हैं। अब जैसे ही कैलिफोर्निया में वोट होगा तो वोट डालेंगे, सीधी बात है, वहां पर डब्बे पड़े रहेंगे, लोग जाकर के अपना अपना जो भी पर्ची है वो जाल, जा, डाल देंगे अपने वहां पर देख करके डब्बे में। अब वैसे ही अब काउंटिंग स्टार्ट होगी, काउंटिंग में ये देखा जाएगा कि पचपन, पचपन का आधा छप्पन, ट्वेंटी नाइन, जिस किसी पॉलिटिकल लीडर को, जिस भी यहां पर पार्टी को कैलिफोर्निया के अंदर 29 सीट्स मिल गई ना, उस 29 सीट वाली पार्टी को, क्योंकि 29 सीट का मतलब 50% से ज्यादा हो गया, मेजोरिटी मिल गई ना उस स्टेट में, तो वो 55 की 55 सीटें उस पर्टिकुलर कैंडिडेट के नाम से चली जाएंगी जिस कैंडिडेट के नाम पर प्रेसिडेंशियल वोटिंग हुई है। अब आप ये सोचोगे ये 55 इंडिविजुअल्स, 55 सीटें जो जाएंगी, इनको लेकर के वहां पर आगे प्रेसिडेंट तक पहुंचाने का जो काम करेंगे ना, वो ही इलेक्टोरल कॉलेज है। इसका मतलब ये हो गया कि एक इंटरमीडिएट स्टेज यहां पर क्रिएट कर दी कि लोग जो हैं, पीपल, वो वोट डालेंगे अपने लोकल इंडिविजुअल्स को, और वो जो लोकल इंडिविजुअल्स होंगे उनके अंदर ये देखा जाएगा कि किस इंडिविजुअल को सबसे ज्यादा वोट मिल रहे हैं, 50% से ज्यादा। जिसको 50% से ज्यादा वोट मिल रहे हैं, आप मानो कि उसको सारा का सारा स्टेट का नंबर ऐसे के ऐसे मिल जाएगा। इसका मतलब कैलिफोर्निया की अगर बात करें तो इसके लिए बोला जाता है कि ये तो डेमोक्रेट्स का है, यूं कहा जाता है। तो डेमोक्रेट्स की बात की जाए तो यहां पर सीधी बात है कि 55 सीटें ऐसे की ऐसे किसके काउंट में चली जाएगी, कमला हैरिस के काउंट में। अब उसको आगे कौन पहुंचाएगा, वो इलेक्टोरल कॉलेज जो है वो कैलिफोर्निया से जाकर के, कैलिफोर्निया की कैपिटल में जाकर के और फिर बाद में कमला हैरिस के लिए अपनी काउंटिंग करवा देंगे। इस तरीके से इनडायरेक्ट इलेक्शंस होते हैं। सेम मैनर में आप टेक्सास का उठा करके देख लो, तो इसका मतलब लोगों ने इलेक्टोरल कॉलेज को वोट दिया और इलेक्टोरल कॉलेज जो है वो फिर बाद में अपनी पार्टी की शपथ खाते हुए आगे जाएगा कि हाँ जी, हम लोग जिस तरीके से लोगों ने अपना फेवर शो किया है, कोई किस पॉलिटिकल पार्टी को अपने स्टेट में जिताना है, उसी तरीके से हम हमारा वोट आगे फॉरवर्ड कर देंगे। कई बार गफलेबाजी भी होती है, बट अगेन गफलेबाजी से इतना असर वहां पे रिजल्ट्स में नहीं पड़ता। तो पॉइंट क्या निकल के आया कि एक तरीके से लोगों ने अपने खुद के रिप्रेजेंटेटिव को इलेक्ट कर दिया और खुद का रिप्रेजेंटेटिव जो है वो जाकर के प्रेसिडेंट को वोट देगा। इस तरीके से वोटिंग का सिस्टम होता है यूएसए के अंदर। ये होता है इलेक्टोरल कॉलेज का मतलब। इसी तरीके से वाइस प्रेसिडेंट का सिस्टम होता है। अब हम बात कर लेते हैं कि अभी के टाइम पे किस तरीके से Donald Trump हैं वो लीड करते हुए दिखाई दे रहे हैं या फिर क्या-क्या चीजें उनको फेवर कर रही है। देखो सीधी बात है, यूएसए की जब भी बात की जाती है तो वहां पर दो तरीके से स्टेट्स को देखा जाता है। एक तो वो स्टेट्स होते हैं जो कि मोर और लेस आपको किस कलर में दिखाए जाएंगे, रेड कलर में। रेड कलर में होते हैं वो डेमो रिपब्लिकन्स के लिए बताए जाते हैं कि भाई वो कहीं ना कहीं Donald Trump वाली पार्टी को फेवर करने वाले स्टेट है, मोर और लेस वहां से पूरी सीटें उन्हीं के फेवर में जाती हैं। एक होते हैं ब्लू स्टेट जो कि डेमोक्रेट्स को फेवर करते हैं, और एक कुछ स्टेट्स बच गए जिनको अलग कलर में शो करते हैं पर्पल में, उनको बोल दिया जाता है स्विंग स्टेट। अब अगर, अगर उन Swing States की बात करें तो यहीं पर मेन बैटल देखने को मिलता है, क्योंकि हर एक स्टेट का अपना आइडिया रहता है कि हाँ जी हम इसको फेवर करेंगे। जैसे टेक्सास का क्लियर है कि हाँ जी हम तो फेवर करेंगे किसको, रिपब्लिकन्स को। कैलिफोर्नियन, कैलिफोर्निया की बात करें तो डेमोक्रेट्स। बट ये Swing States है ना, विस्कॉन्सिन, ठीक है, Michigan, Pennsylvania, North Carolina, Georgia, Arizona and Nevada, यहां पर क्या है, कोई भी जीत सकता है, किसी को भी पूरी सीटें मिल सकती हैं। अब इस चीज को लेकर के दोनों जो कंटेंडर्स हैं ये गजब के डिबेट में यहां पर देखने को मिले। अब यहां पर शुरुआती वोटिंग की बात करें तो स्विंग स्टेट में Donald Trump को मार्जिनल विक्ट्री दिखाई दी है। छोड़ करके ये दो स्टेट्स हैं, एक तो ये, इसका नाम है एन ब्रेस्का, ठीक है, नेब्रास्का, और एक है यहां पर आपका मेन। ये दो ऐसे स्टेट्स हैं जहां पर विनर टेक ऑल वाला कॉन्सेप्ट नहीं चलता। मतलब ये कि जिसको जितनी सीटें मिली है, जैसे हमारे यहां पर मिलती हैं कि हाँ भाई राजस्थान में इतने कांग्रेस को इतनी मिल गई, बीजेपी को इतनी मिल गई, तो वो काउंट वैसे के वैसे कैरी ऑन करके लोकसभा में पहुंच जाता है। यहां पर हम मैंने बताया ना कि एक पार्टी को अगर 50% से ज्यादा सीटें मिल रही है तो सारी सीटें ही उसके काउंट में ली जाएंगी। तो वो चीज यहां पर इन दो स्टेट्स में नहीं है। इन दो स्टेट्स में प्रोपोर्शनैलिटी के सिस्टम पे रन होता है। अदरवाइज सारे जो स्टेट्स हैं 50 में से वो यही कहते हैं कि हाँ जी हमारी तरफ से तो जो भी 50% ज्यादा वोट ले गया उनको सबको सारा वोट ही हमारी तरफ से कंप्लीट जाएगा। तो ये चीज यहां पर देखने वाली थी कि स्विंग स्टेट जो है वो डिसाइड करते हैं कि कौन जीतेगा, तो ट्रंप के फेवर में। दूसरा मुद्दा आता है इमिग्रेशन का। इमिग्रेशन एक अपने आप में बहुत बड़ी सरदर्दी है यूएसए जैसे, और जो भी देखो सेटल्ड कंट्री है ना, उनके लिए बाहर से लोग आकर के इलीगली रहने लग जाते हैं तो वो हमेशा सरदर्दी रहती है। तो इसको लेकर के कमला हैरिस का थोड़ा सा बैलेंस्ड अप्रोच है कि हाँ भाई किस कारण से सेंट्रल अमेरिका से या दूसरे कंट्रीज से लोग जाकर के सेटल हो रहे हैं यूएसए में, जब तो उनको हम कैसे सेटल करें, कैसे हम प्रॉब्लम को सॉल्व करें जिससे कि इमिग्रेशन की प्रॉब्लम ही खत्म हो जाए। Donald Trump थोड़ा सा इसमें बिल्कुल स्ट्रिक्ट है। उनका ये कहना है कि भैया मैक्सिको से बॉर्डर हमने क्रिएट कर रखी है ना, तो दीवार बननी चाहिए, उधर से इलीगली कोई ना आ सके, और जो लोग इलीगली हमारे देश में घुस चुके हैं तो उन लोगों को प्रॉपर ट्रीटमेंट दिया जाए। इवन Donald Trump ने तो यहां तक कह दिया कि 1798 यूएसए जब इंडिपेंडेंट हुआ था उस समय का एक कानून है, नाम है एलियन एनिमीज एक्ट, जिसके तहत सीधा प्रोविजन है कि यूएसए के दुश्मन देशों से अगर कोई भी आकर के यूएसए में सेटल होता है तो उनको सीधा डेथ पेनल्टी दी जाए। तो Donald Trump तो इस टाइम से चल रहे हैं। तो इमिग्रेशन वाले मामले में Donald Trump का स्टैंड एकदम क्लियर है ना, इस वजह से उनको थोड़ा सा फेवर होता हुआ दिखाई दे रहा है। फिर बात आती है फॉरेन पॉलिसी की। जिस तरीके से यूक्रेन और रशिया कॉन्फ्लिक्ट में बहुत सारा पैसा यूएसए का लग रहा है, तो उसको लेकर के एक डिस्टर्बेंस यूएसए के अंदर चल रही है कि भाई हम ज्यादा यूक्रेन को फेवर नहीं करेंगे, बहुत पैसा हमने ऑलरेडी फ्लड कर दिया है। वहीं दूसरी तरफ इजराइल और ईरान वाले कॉन्फ्लिक्ट के अंदर भी कहीं ना कहीं यूएसए आपको पता है एक एंगल रोल प्ले करता हुआ दिखता है। तो इन चीजों को लेकर के जो बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर बहुत सारे सवाल उठे हैं कि यार तुम्हारे टाइम पे लड़ाइयां इतनी हो रही हैं, और ट्रंप ने तो खुद ने यह कह दिया कि मेरे टाइम पर किसी की हिम्मत नहीं थी आंख उठा करके देख भी ले, राइट, ये लड़ाइयां तो बहुत दूर की बात थी। तो ये भी एक चीज यहां पर फेवर कर रही है Donald Trump को। फिर हम बात कर लें इकोनॉमी की, तो देखो पूरी दुनिया की इकोनॉमी की हालत खराब है, बट वैसे इस इकोनॉमी के टर्म्स में अगर देखा जाए ना तो अभी जो बाइडन के रिजीम के समय में ही इन्फ्लेशन कहीं ना कहीं कंट्रोल हुई है। बट हमें ये पता है कि जो बाइडन के टाइम पे एक बार तो डबल डिजिट तक भी इन्फ्लेशन पहुंच गई थी यूएसए में, और अनएम्प्लॉयमेंट भी नो डाउट अभी कम है, बट एक समय में बहुत ज्यादा अनएम्प्लॉयमेंट वहां पर देखने को मिला था। तो कहने का मतलब नो डाउट अभी जो बाइडन के समय में इकोनॉमी अच्छा परफॉर्म करती हुई दे रही, दिख रही है, रिकवर कर रही है, बट अगेन इलेक्शन आ गए हैं तो इन मौकों को कौन नहीं बनाना चाहेगा जो पीछे खड्डे हो चुके थे। तो कुल मिलाकर के ये सारी सिचुएशन है, इसमें कई फैक्टर्स ऐसे निकल के आ रहे हैं जो कि Donald Trump को फेवर कर रहे हैं। और एक वोटिंग वाली बात अगर करें तो जो अभी तक के वोटिंग हो चुकी है उनमें ट्रेंड्स यूं शो कर रहे हैं कि जो रिपब्लिकन वोटर्स है ना वो बढ़ चढ़ करके वोट कर रहे हैं और डेमोक्रेट्स हैं वो थोड़े से बैकफुट पे दिखाई पड़ रहे हैं। तो ये एक फैक्टर और ऐड हो जाता है। बाकी तो देखो समय बताएगा। अब होगा क्या, लोग इलेक्शन डे आज के टाइम पे वोट कर रहे हैं, जो मैंने बताया आपको फर्स्ट मंडे के बाद का ट्यूसडे आता है उसमें वोटिंग होती है। फिर उसके बाद में यहां से इलेक्शन फाइनल किसका हो जाएगा, इलेक्टोरल कॉलेज का, जैसे मैंने बताया रिप्रेजेंटेटिव्स। फिर वो लोग जाकर के अपना वोट फॉरवर्ड करेंगे प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट को, पर्टिकुलर उनको कमला हैरिस और ट्रंप को। वो काम होगा कब, दिसंबर महीना जब आया जाएगा, उसका जो सेकंड वेंसडे होगा ना, दूसरा बुधवार, उसके अगला मंडे जो होगा उस टाइम पर ये वोटिंग आगे फॉरवर्ड होगी। और फिर उसके बाद में 6 जनवरी को काउंटिंग होगा, इसका मतलब 6 जनवरी को फाइनल रिजल्ट आ जाएगा और उसमें जो भी विक्टर होगा उसके लिए देखा जाएगा कि टोटल जितने इलेक्टोरल कॉलेज थे, जो कि लगभग लगभग कितने हैं आपके 438, 538, सॉरी 538, और उनके अंदर से 270 या उससे ज्यादा किसको मिल जाता है वो ही विक्टर डिक्लेयर हो जाएगा। और अगर मान लो किसी को 270 नहीं मिले, मान लो Donald Trump और कमला हैरिस में टाई हो गया, तो फिर उसके बाद में यूएसए के जो कांग्रेस है ना उसके हाउसेस का रोल आ जाता है। कैसे कि अगर प्रेसिडेंट के मामले में अगर अटक गया मामला, किसी को भी 270 का आंकड़ा मिल ही नहीं रहा है, तो ऐसे में क्या हो जाएगा, वहां के हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव जो है ना, लोअर हाउस, वहां पर फिर यह कहा जाएगा कि जो भी यहां पर हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स बैठे हैं उन लोगों के पास में अपने स्टेट के लिए एक वोट होगा। तो टोटल स्टेट कितने हैं यूएसए में, टोटल 50। अब ये 50 वोट से डिसीजन होगा कि किसकी, कौन राष्ट्रपति बनेगा। उसमें क्या होता है कि जो 270 नहीं पाने की कंडीशन में टॉप 3 कैंडिडेट्स है ना, उन टॉप 3 कैंडिडेट्स को खड़ा किया जाएगा और उन टॉप 3 कैंडिडेट्स को वोट करेंगे ये 50 वोट से, हर एक स्टेट का एक वोट वो डिसाइड कर लेंगे। जितने भी हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव की सीटें हैं वो लोग मिलकर के डिसाइड कर लेंगे किसको वोट देना है किसको नहीं देना। अब यहां पर फिर वोटिंग होती है और वोटिंग में 50 का मेजोरिटी कितना हो गया, 26, 25 प्लस 1, तो 26 वोट जिसको मिल जाएंगे वो प्रेसिडेंट डिक्लेयर हो जाता है। इस तरीके का प्रोसेस है वहां पर रहेगा। बाकी तो देखो समय बताएगा कि जैसे ही प्रेसिडेंट साहब बन जाते हैं तो 6 तारीख को तो फाइनल डिसीजन आ जाएगा, फिर 20 जनवरी को शपथ ग्रहण समारोह भी हो जाएगा। तो ये सारा प्रोसेस वहां पे चलता है। बट अभी की जो सिचुएशन थी वो हमने देख ली, आगे कोई डेवलपमेंट होता है फिर से मिलेंगे, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, बने रहिए PW GyanKosh के साथ। Thank you very much.